Cross Ratio वज्रानुपात। यदि Z1, Z2, Z3, Z4 भिन्न भिन्न हों तो राशि Z1 minus Z2, Z3 minus Z4 upon Z2 minus Z3 into Z4 minus Z1 को इन बिंदुओं का Cross Ratio कहते हैं। इसे Z1, Z2, Z3, Z4 इस बॉक्स में रखकर इसको प्रदर्शित करेंगे। इसको याद रखने का एक बहुत अच्छा तरीका है कि जैसे Z1 minus Z2 ऊपर लिया तो ये Z2 से नीचे स्टार्ट हो रहा है, Z2 minus Z3, फिर Z3 ये वापस ऊपर आ गया, यहाँ से स्टार्ट होगा, और ये Z4 और वापस Z1। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं Z1 minus Z2 upon Z2 minus Z3 into Z3 minus Z4 upon Z4 minus Z1। Bilinear transformation के अंतर्गत Cross Ratio निश्चित या निश्चर होता है, फिक्स है। इस प्रॉपर्टी से तीन पॉइंट्स को अन्य तीन पॉइंट्स पर प्रतिचित्रित करने वाला बाइलीनियर ट्रांसफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है क्योंकि यहाँ पे Cross Ratio फिक्स है बाइलीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के अंतर्गत, इसलिए हम तीन पॉइंट्स को अन्य तीन पॉइंट पर प्रतिचित्रित करने वाला बाइलीनियर ट्रांसफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। एक ये नोट देखिए, Cross Ratio of Z one Z two Z three Z four is equal to Cross Ratio of W one W two W three W four, जहाँ पर W one W two W three W four Z one Z two Z three Z four के प्रतिबिंब हैं। ये वही वाली चीज़ है, है ना, कि इनके जो प्रतिबिंबों का Cross Ratio है वो इन पॉइंट्स के Cross Ratio के बराबर होता है। एक थ्योरम लेते हैं, बाइलीनियर ट्रांसफॉर्मेशन ज्ञात करना जो जेड समतल के बिंदुओं Z1 Z2 Z3 को W समतल के बिंदुओं क्रमशः W1 W2 W3 में प्रतिचित्रित करता है। ये वही है, ये भी अपन बात कर रहे थे कि हमको वो बाइलीनियर ट्रांसफॉर्मेशन प्राप्त करनी है जो जेड प्लेन के पॉइंट्स Z1 Z2 Z3 को W समतल के पॉइंट्स W1 W2 W3 में प्रतिबिंबित प्रतिचित्रित करता है। यानी कुल मिला के अगर ऊपर वाली इस प्रॉपर्टी को हम ध्यान रखें तो हमको Z one A Z Z one Z two Z three का Cross Ratio बराबर सिद्ध करना है W W one W two W three. यही चीज़ है सेम वाली। सो बड़ा आसान सा है।
Let W is equal to A Z plus B upon C Z plus D, एक बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, है ना, this is a B T. Therefore W one, W one क्या है, जेड वन का प्रतिबिंब, इसलिए A Z one plus B upon C Z one plus D. W two बराबर A Z two plus B upon C Z two plus D and W three बराबर A Z three plus B upon C Z three plus D. And cross ratio W का निकाल लेते हैं, इसको जेड के बराबर ले आएंगे, इसका cross ratio W minus W one upon W one minus W two into W two minus W three upon W three minus W, क्योंकि चार है ना अपने पास, डब्ल्यू ले रखा है यहाँ पे, इधर तीन तक है। अब एक की कैलकुलेशन अपन कर लेते हैं डब्ल्यू माइनस डब्ल्यू वन की, ऐसे कैसे इनकी भी हो जाएगी। So W minus W one बराबर इन दोनों को घटाएंगे, A Z plus B upon C Z plus D minus A Z one plus B upon C Z one plus D, और यहाँ से ये हम एलसीएम ले लेते हैं, सी जेड प्लस डी और C Z one plus D, और इसको इससे गुणा करते हैं, इसको इससे करेंगे और ये घटा देते हैं यहाँ पे, ये कर दिया अपन ने, एलसीएम ले लिया। अब इनको आप गुणा कर दीजिए, दोनों को गुणा करके इसको सारा ये खोल दिया अपन ने, ठीक है, और नीचे ये एज it is आ गया, ये कैंसिल हो गए, ए सी जेड जेड वन और बी डी, और अब जो बच रहा है उसको आप A D minus B C की फॉर्म में जमाएंगे, यानी जहाँ जहाँ ए डी आ रहे हैं उनको साथ रखो इन दोनों को। So this is Z minus Z one. ऐसे ही ये जो बचेंगे इसमें से माइनस बी सी कॉमन, एक तो ये वाला है और यहाँ वाला है, तो ये वापस माइनस में बाहर निकाला तो जेड माइनस जेड वन। ऐसे ही दोनों में से Z minus Z one common, तो A D minus B C into Z minus Z one upon C Z plus D into C Z one plus D, ठीक है। और क्योंकि ये सिमेट्रिक है इसलिए हम क्या करेंगे, ऐसे के ऐसे ही इनके भी निकाल लेते हैं, बाकी जो बचे हुए हैं W two minus W three, W three minus W और W one minus W two, और इनकी सबकी वैल्यू वहाँ ऊपर Cross Ratio में रख देते हैं अपन। ये Cross Ratio में अपन ने इन चारों की वैल्यूज रख दी, चार आए थे, और चारों को इनको आप सॉल्व कर लीजिए। सॉल्व करेंगे तो क्या हुआ, ये कट रहे हैं, देखो A D minus B C यहाँ भी है और A D minus B C ये नीचे भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो A D minus B C सारे कैंसिल हो गए, और सी जेड प्लस डी, ये सी जेड प्लस डी भी आपके ये सी जेड प्लस डी से कैंसिल हो गया, ऊपर जाएगा। ऐसे ही C Z one plus D ये यहाँ cancel, C Z two plus D ये भी आपका कैंसिल हो गया, और C Z three plus D से C Z three plus D, और केवल ये बच गए Z minus Z one upon Z one minus Z two into Z two minus Z three upon Z three minus Z. So cross ratio of W, W one, W two, W three is equal to cross ratio of Z, Z one, Z two, Z three, और यही हमारे पास रिक्वायर्ड बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन है। यहाँ पर अगर हम Z की जगह जेड वन रखते हैं तो क्या होगा, Z बराबर जेड वन रखते ही ये सारी चीज़ जीरो हो गई, ठीक है। और इसके जीरो होते ही क्या होगा, ये सारा चला गया जीरो में, and W is equal to W one. ऐसे ही Z बराबर जेड टू रखेंगे तो भी अपने पास W बराबर डब्ल्यू टू, इक्वेशन सेटिस्फाइड है, है ना। Z बराबर जेड टू, ये Z की जगह जेड टू रख दिया अपन ने, Z two minus Z three इधर कैंसिल हो गए, तो इधर आपको मिलेगा W बराबर, यहाँ भी रखेंगे Z बराबर जेड टू यहाँ भी, तो ये सारे हट गए आपके, तो ये आपके इधर से आ जाएगा W बराबर डब्ल्यू टू, Z बराबर जेड थ्री रखा तो W बराबर डब्ल्यू थ्री, है ना। सो इक्वेशंस आर सेटिस्फाइड, अर्थात Z Z one A Z one Z two Z three बिंदु W one W two W three बिंदुओं पर प्रतिबिंबित होते हैं। यहाँ पे हम ये भी कह सकते हैं, कभी इस फॉर्म में भी ध्यान रखिए कि यह वन टू वन और एक एक की संगत है, it is one to one correspondence. अब अनदर कंसेप्ट लेते हैं, बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन के निश्चर बिंदु या स्थिर बिंदु इनवेरिएंट और फिक्स्ड पॉइंट। द्विरेखिक रूपांतरण के अंतर्गत जिन बिंदुओं के प्रतिबिंब उनके संपाती हों, बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन के अंतर्गत जिन बिंदुओं के प्रतिबिंब उनके संपाती हों, अर्थात W बराबर Z करने पर प्राप्त बिंदु निश्चर बिंदु कहलाते हैं। सो W बराबर A Z plus B upon C Z plus D bilinear transformation है, जहां A D minus B C is not zero. और निश्चर बिंदु निकालने के लिए हम क्या करेंगे, W बराबर Z रखेंगे यहाँ पे, तो W की जगह यहाँ पे Z रख दिया और इसको सॉल्व करो, ए जेड प्लस बी बराबर C Z square plus D Z, quadratic equation आ गई। और ये अपने पास Z की वैल्यू निकाल लो, d minus ए की जगह अपने ए माइनस डी उल्टा कर दिया, minus B plus minus B square minus four A C upon two A से वैल्यू आ गई। अब इसके अंदर कुछ चीज़ें आ रही है, इनको हम नोट करते हैं कि अगर हम c बराबर जीरो लेते हैं और d minus ए का whole square plus four B C this is not equal to zero, तो हमारे पास हमेशा दो परिमित निश्चर बिंदु प्राप्त होंगे।
हम क्या कर रहे हैं, c is not zero, नीचे की चीज़ जीरो नहीं है और ये ऊपर वाली चीज़ ये भी जीरो नहीं है, तो ये प्लस माइनस होने की वजह से अपने को दो Invariant Point मिलेंगे। जब c is not zero और ये अंदर की चीज़ d minus ए का whole square plus four b c, ये चीज़ जीरो हो गई, तो ये दोनों पॉइंट क्या हो गए, एक ही जगह आ गए। तो c is not zero and this is zero, तो केवल एक ही परिमित निश्चर बिंदु प्राप्त होगा। और अगर हमने c बराबर जीरो ले लिया और a minus d is not zero लिया, तब क्या होगा, एक परिमित और एक अनंत निश्चर बिंदु प्राप्त होगा। C is equal to zero, so W बराबर ए जेड प्लस बी, ठीक है ना। तो उससे अपने को क्या हुआ, एक तो फाइनाइट मिल गया और दूसरा क्या हो रहा है कि c को जीरो लेते ही ये इन्फिनिटी हो गया, तो दो पॉइंट अपने को निश्चर पॉइंट मिलेंगे। C बराबर जीरो और a minus D भी जीरो ले लिया अपन ने, तो फिर हमको केवल एक ही अनंत निश्चर बिंदु प्राप्त होगा यहाँ पे। अब हम लेते हैं बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन का सामान्य रूप। यदि अल्फा और बीटा बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन के परिमित निश्चर बिंदु हों तो W minus alpha upon W minus beta is equal to lambda into Z minus alpha upon Z minus beta, जहां लैम्डा कॉम्प्लेक्स कांस्टेंट है। इस रूप का रूपांतरण सामान्य रूप का रूपांतरण कहलाता है, है ना। बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन का जनरल है ना रूप है ये। अल्फा बीटा बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन के दो परिमित निश्चर बिंदु हों, कंडीशंस ध्यान रखनी है। तो W minus alpha upon W minus beta is equal to lambda into Z minus alpha upon Z minus beta, जहां लैम्डा कॉम्प्लेक्स कांस्टेंट है, इसको हम सामान्य रूप का रूपांतरण कहते हैं। यदि W बराबर A Z plus B upon C Z plus D का केवल एक ही परिमित स्थिर बिंदु हो, एक ही निश्चर बिंदु हो, Invariant Point एक ही अल्फा है, तो ये सामान्य रूप आप इस प्रकार का यूज करेंगे, one upon W minus alpha upon one upon Z minus alpha plus lambda. ये याद रखने की चीज़ें हैं, क्वेश्चंस में काफ़ी मदद करते हैं ये। बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन का एक परिमित स्थिर बिंदु और दूसरा इन्फिनिटी हो तो सामान्य रूप W minus alpha is equal to lambda into Z minus alpha होगा, और केवल इन्फिनिटी हो तो स्थिर बिंदु हो तो बी टी का सामान्य रूप W बराबर Z plus B upon A होगा।
एक थ्योरम लेते हैं। प्रत्येक बाइलीनियर ट्रांसफॉर्मेशन दो परिमित निश्चर बिंदुओं अल्फा और बीटा के साथ निम्न रूप में व्यक्त की जा सकती है। W minus alpha upon W minus beta बराबर lambda into Z minus alpha upon Z minus beta. कब? अगर हमारे पास में दो फाइनाइट Invariant Point अल्फा और बीटा हो, उनके लिए है। तो गिवन अल्फा और बीटा बाइलीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के दो परिमित निश्चर बिंदु हैं और बाइलीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के अंतर्गत अन्य बिंदु गामा और डेल्टा पर प्रतिचित्रित होते हैं। <clears throat> तो ऐसी स्थिति में cross ratio W alpha delta beta will be cross ratio of Z alpha gamma and beta, क्योंकि यहाँ अपन ने क्या लिया था कि अल्फा और बीटा किस पे जा रहे हैं, गामा और परिमित बिंदु हैं, और बीटी के अंतर्गत अन्य बिंदु गामा और डेल्टा के ऊपर प्रतिचित्रित हो रहे हैं। तो ये गामा और डेल्टा यहाँ ले लिए, ये अल्फा हो गया। इनके हम क्या करते हैं, Cross Ratio लिख दिए, ठीक है। सो ये cross ratio W minus alpha इनका लिख दिया upon alpha minus delta and delta minus beta upon beta minus delta. इसी तरह इधर भी लिख दिया Z minus alpha upon alpha minus gamma, gamma minus beta upon beta minus Z. और इसको आप सॉल्व करिए, तो इसको इधर रहने दो क्योंकि हमको W minus alpha upon W minus L minus beta चाहिए, तो इसको एक साइड रखेंगे और बाकी ये W minus alpha upon W minus beta है, यहाँ का माइनस इधर एडजस्ट करेंगे, ये जेड माइनस बीटा के साथ ये इधर ले लिया और बाकी जो है इन सबको उठा के इधर ले आते हैं अपन। सो <clears throat> ये जो बीच में चीज़ आ रही है ये सारी क्या है कि अल्फा बीटा गामा डेल्टा चल रहे हैं, तो ये कांस्टेंट है, इसको नया नाम दे दिया लैम्डा। अतः हम कह सकते हैं कि अगर इसको सारा लैम्डा कांस्टेंट दे दिया हमने, तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास में किसी भी बाइलीनियर ट्रांसफॉर्मेशन को इस फॉर्म में व्यक्त कर सकते हैं। अब ये आपके इस चैप्टर की कंप्लीट हो गई है थ्योरी।